आप सभी को राधे राधे। आज हम बहुत सुंदर प्यारी सी तोरण लेके आए हैं। आप जैसे कि आप जानते हैं दिवाली पास आ रही है, तो आप अपने घर के लिए तोरण बना के तैयार कर सकते हैं। इसमें हमने देखिए स्वास्तिक का डिजाइन डाला है, ये हमने मंदिर के लिए बनाई है। आप इसकी लेंथ अपने अकॉर्डिंग बढ़ा सकते हैं जितनी आपको चाहिए। मैंने वीडियो में बताया हुआ है कि लेंथ कैसे बढ़ेगी, तो आप वीडियो को शुरू से लेकर एंड तक देखिएगा और आप इसको किसी भी कलर में बना के तैयार कर सकते हैं। और फ्रेंड्स, अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। अगर आपको मेरी वीडियो हेल्पफुल लगती है तो मेरी वीडियो को लाइक शेयर भी करिएगा। चलिए बनाना शुरू करते हैं। हुक नंबर है हमारा वन पॉइंट जीरो सेवन। आप दस, ग्यारह या बारह नंबर के हुक से बना सकते हैं। और फ्रेंड्स, अगर आपने ये तोरण पट्टी की वीडियो नहीं देखी है अभी तक तो आप मेरे youtube channel पर जाके ये तोरण पट्टी की वीडियो देख सकते हैं। मैंने काफ़ी आसान तरीके से बनाना बताया हुआ है। आप इसको किसी भी कलर में भी बना सके तैयार कर सकते हैं। आज हम इसके झालर बनाना सीखेंगे नीचे का, और, और हम साइडों का बॉर्डर भी इसी वीडियो में बनाना बताएंगे। तो वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक देखिएगा, ठीक है। चलिए बनाते हैं। हमने चार रो ग्रीन की बनाई थी और उसके बाद हमने नौ रो ये क्रीम कलर की बनाई थी। तो हम इस देखिए इस तरह से पकड़ेंगे और अपना क्रीम कलर का धागा लेंगे और जो क्रीम कलर की पहली रो है यहाँ से हम धागा ज्वाइन करेंगे, ठीक है। और यहाँ पे हमें चैन बनानी है, एक दो तीन, तीन चैन बनाएंगे तो ये हमारा एक डबल क्रोशे काउंट होगा। धागा साथ में दबाते हुए चलेंगे। ये दो डबल क्रोशे हो गए और ये तीन डबल क्रोशे हो गए। आपको ध्यान देना है हम चैन के अंदर से नहीं बना रहे, जो हमारा ये स्पेस है दो डबल क्रोशे के बीच में जो गैप होता है वहां से हमने ऊन ज्वाइन करी है। तीन डबल क्रोशे बनाए, फिर देखिए एक दो, दो चैन ले लेंगे। आप चैन को अपने अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा भी कर सकते हैं। यहाँ पे मैं दो चैन ले रही हूँ, आप चाहो तो एक भी ले सकते हैं, आप चाहो तो तीन भी ले सकते हैं, ठीक है। तीन डबल क्रोशे बनाए, एक एक लाइन का गैप कर देंगे हम, जो हमारी दूसरी लाइन है उसको छोड़ देंगे। तीसरी लाइन में फिर से हमें तीन डबल क्रोशे बनाने हैं, एक दो तीन, ठीक है। एक दो चैन लेंगे, फिर एक लाइन का गैप कर देंगे, फिर नेक्स्ट वाली चैन में सॉरी स्पेस में तीन डबल क्रोशे बनाएंगे, एक दो तीन, फिर दो चैन, एक रो स्किप करेंगे, नेक्स्ट वाली रो में तीन डबल क्रोशे, एक दो तीन, फिर दो चैन, दो चैन ली हमने, एक रो स्किप करेंगे, नेक्स्ट वाली चैन में सॉरी स्पेस में तीन डबल क्रोशिया, एक दो तीन। ठीक है, नौ लाइन थी हमारे पास और ये हमारे पास एक ब्लॉक बने हैं, हमारे पास एक दो तीन चार पाँच ब्लॉक बने हैं। अब देखिए एक चैन लेनी है, वर्क को टर्न कर लेंगे और अब हमें अपना धागा इस वाले स्पेस में लेके जाना है दो चैन के अंदर। ठीक है, तो एक चैन लेके हमने वर्क को टर्न करा, फिर जो पहले चैन है वहाँ पे हमें स्लिप चैन करनी है। किस तरह से करेंगे देखिए, चैन में हुक डालना है, धागा पिक करके लाएंगे और पीछे वाले लूप में से निकाल देंगे। चैन में हुक डालेंगे, दूसरी वाले में धागा पिक करके लाएंगे, पीछे वाले लूप में से निकाल देंगे। चैन में हुक डालेंगे, धागा पिक करके लाएंगे, पीछे वाले लूप में से निकाल देंगे। ठीक है, और यहाँ पे भी इसी तरह से स्लिप चैन करनी है। अब हमारा धागा देखिए दो चैन के स्पेस में आ गया। फिर से हमें एक दो तीन चैन ली और दो डबल क्रोशिया और बनाएंगे, टोटल तीन हो जाएंगे फर्स्ट वाली चैन को मिला के। ठीक है, फिर से हमें दो चैन, फिर नेक्स्ट वाले ब्लॉक में एक दो तीन, फिर दो चैन, फिर नेक्स्ट में एक दो तीन, फिर दो चैन, फिर नेक्स्ट में एक दो तीन। ठीक है, पहले हमारे पास देखिए ब्लॉक पाँच से एक दो तीन चार पाँच, अब सेकंड रो में हमारे पास एक दो तीन चार ब्लॉक बने हैं। इसी तरह से हमारा एक एक घटता जाएगा। एक चैन लेके वर्क को टर्न करना है, फिर से स्लिप स्लिप चैन करते हुए दो चैन के स्पेस में जाना है। हर रो में हमारा एक एक ब्लॉक घटता जाएगा। ठीक है, थ्री चैन, बीच में दो चैन का गैप, दो चैन के स्पेस में ही बना रहे हैं हम। देखिए दो चैन, दो चैन के स्पेस में तीन डबल क्रोशिया, एक दो तीन। अब हमारे पास तीन ब्लॉक बने, एक चैन लेके वर्क को टर्न करना है, फिर से स्लिप चैन करनी है।
एक चैन लेके वर्क को डन करेंगे, स्लिप चैन करेंगे, एक बार, दो बार, ये तीन बार, एक चैन के स्पेस में भी, और एक चैन लेके यहाँ पे हम धागा कट करेंगे। ये देखिए कुछ इस तरह से आया है हमारा वर्क, ठीक है। पाँच चार तीन दो एक, और इसी तरह से हम सभी में बना लेंगे ये। चलिए मैं बना के फिर आपको दिखाती हूँ। देखिए हमने ये बना के कंप्लीट कर लिया है नीचे की झालर। अब इसका हम बॉर्डर बनाएंगे। आप चाहो तो इसको ऐसे भी छोड़ सकते हैं, पर बॉर्डर बना के अलग ही लुक आता है, तो इसलिए हम बॉर्डर भी बनाएंगे, ठीक है। देखिए धागा हम यहाँ से ज्वाइन करेंगे, यहाँ से बनाते हुए हम यहाँ से बनाते हुए हम यहाँ तक बनाएंगे, ठीक है। पहले हुक पे हम देखिए लूप बना देंगे और सिंगल क्रोशिया से धागा ज्वाइन करना है। जो हमारा ये डबल क्रोशिया है, दो डबल क्रोशिया के बीच में जो स्पेस है यहाँ से हमें ज्वाइन करना है धागा सिंगल क्रोशिया से। दो लूप है, देखिए किस तरह से करना है, दोबारा देख लीजिए। हुक पे धागा है हमारा, गैप में हुक को डालेंगे, धागा पिक करके लाएंगे। अब दो लूप है हमारे पास, दो में से एक कर देंगे, तो ये हमारे सिंगल क्रोशिया बन जाता है। फिर थ्री चैन, सिंगल क्रोशिया के ऊपर ही हमने थ्री चैन ली और सेम स्पेस में ही हमें डबल क्रोशिया बनाने हैं, एक, ये दो, ठीक है। पहले सिंगल क्रोशिया बनाया, फिर तीन चैन ली, फिर दो डबल क्रोशिया और बनाए। फिर इसको देखिए एक दो तीन डबल क्रोशिया स्किप करेंगे और फोर्थ वाले में ज्वाइन करेंगे सिंगल क्रोशिया से। एक दो तीन छोड़ेंगे, फोर्थ वाले में देखिए जब हम सिंगल क्रोशिया बनाएंगे तो हुक पर बल नहीं लेना, सिर्फ स्पेस में हुक डालना है, धागा लेके आएंगे, दो लूप है, दो में से एक कर देंगे। फिर से देखिए तीन चैन, सिंगल क्रोशिया के ऊपर तीन चैन बनाई, फिर दो डबल क्रोशिया और बनाएंगे, एक दो, फिर एक दो तीन इस पे तीन डबल क्रोशिया छोड़ेंगे, उसके बाद वाले में ज्वाइन करेंगे, फिर थ्री चैन, फिर देखिए एक दो तीन छोड़ेंगे, फिर उसके बाद वाले में सिंगल क्रोशे से ज्वाइन करना है। जब हम सिंगल क्रोशे से ज्वाइन करते हैं तो देखिए ये डिजाइन बन जाता है हमारा, नीचे की तरफ, फिर ऊपर की तरफ, फिर नीचे की तरफ, फिर ऊपर की तरफ। थ्री चैन, एक दो तीन, सिंगल क्रोशे से ज्वाइन करेंगे, एक दो तीन, सिंगल क्रोशे से ज्वाइन करेंगे। फिर देखिए एक दो डबल क्रोशे बचे हमारे पास ऊपर की तरफ, ठीक है। अब हमें देखिए जो हमारी सेकंड रो है, ये हमारी पहली रो थी ग्रीन कलर की, ये हमारी सेकंड रो है, ठीक है। ये दो डबल क्रोशे छोड़ेंगे और सेकंड रो में जो स्पेस है यहाँ पे हमें सिंगल क्रोशे से ज्वाइन करना है। तीन चैन और दो डबल क्रोशिए। अब देखिए इधर की तरफ हमें क्या करना है, एक एक रो छोड़ेंगे, फिर देखिए एक रो छोड़ेंगे, ये पूरी लाइन छोड़ देंगे, ये वाला स्पेस छोड़ देंगे, ये वाली रो, और नेक्स्ट वाली रो में सिंगल क्रोशे से ज्वाइन करना है। काफ़ी आसान है किनारे बनाना। आप देखिए आप चाहो तो कोई और सी भी किनारी बना सकते हैं जो आपको आती हो। मुझे सबसे सुंदर ये किनारी लगती है तो मैं यही बनाती हूँ अधिकतर, देखने में भी बहुत प्यारी है। फिर देखिए एक रो छोड़ देंगे, इस वाली रो को छोड़ेंगे, नेक्स्ट में ज्वाइन करेंगे और इसी तरह से बना के हम लास्ट में पहुंचेंगे। एक रो छोड़ेंगे, नेक्स्ट में ज्वाइन करेंगे सिंगल क्रोशे से, ठीक है। चलिए बना के कंप्लीट करेंगे। देखिए फ्रेंड्स हमने किनारे बना के कंप्लीट कर लिए। अब देखिए हम बाद में यहाँ पे पॉम पॉम लगा देंगे, यहाँ पे हम पॉम पॉम लगा देंगे, ठीक है। फिर उसके बाद हम यहाँ पे भी लगा देंगे। सभी में हम एक एक पॉम पॉम लगा के इसको हम कंप्लीट करेंगे। और फ्रेंड्स अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो मेरी वीडियो को लाइक शेयर करिएगा, और अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा है तो आप प्लीज़ मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब करिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for watching.